सदस्तर 2024 में Google Ads मत यूज़ करना तो ऐसा मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ दिखिए बहुत सारे Creators ने यहाँ पर Google Ads का यूज़ करके अपने Impressions को चैनल के डाउन कर दिया है CTR को डाउन कर दिया है इवन Revenue को भी डाउन कर लिया है तो ऐसा हो क्यों रहा है दिखिए क्योंकि Creators सही तरीके से Google Ads नहीं लगा रहे हैं उसके लिए कई ऐसी Strategies का यूज़ की जा रहे है कोई ऐसे Options को चूज़ की जा रहे है जिससे कि उनका Day बेड़े Impressions डाउन हो रहा है CTR डाउन हो रहा है इस तरीके से Ad को मत यूज़ करना जैसी मैं आपको अभी Strategy बताने वाला हूँ ऐसा यूज़ करना तो आपके ना तो Impressions गिरेंगे ना CTR गिरेगा और ना ही आपके Views बाकी वीड़ोस के डाउन होगे ठीक है क्योंकि दिखें सबसे पहले एक चीज़ को समझी है फिर हम जाएंगे कि Campaign कैसे आपको सही तरीका क्या है सबसे पहले होता क्या है कई यहाँ पर ऐसे Creators है जो Daily Basis पर Ads का यूज़ करना स्टार्ट कर देते हैं करी जा रहे हैं उससे क्या होता है सारे नुकसान ही नुकसान होने लगते है अगर आपको थोड़ा से चैनल भी चल रहा था तो देन वो Google Ads आपने इस तरीके से लगा दी तो आपका चैनल बिल्कुल ऐसे जना स्टार्ट हो जागा है ठीक है अब दिखिए वीडियो को बनाने का मोटीव यह है कि मैं आपको सही स्ट्राटेजी बता पाऊं सही तरीका बता पाऊं Google Ads लगाने का आपको स्टार्टिंग में यह तो पता चल लगा कि इसके नुकसान क्या हो रहे है लेकिन अब अगर आप सही तरीके से यूज़ करोगे इसको ध्यान से देखना तब ही आपको बता चल लगा कि सही स्ट्राटेजी कौन सी है और कैसे आपको Google Ads को लगाना है तो लेट्स मूव ऑन टू में कम्पूटर स्कीन और देखते हैं स्ट्राइज को डीटेल में तो गैस अभी हम मेरी कम्पूटर स्कीन पर आज चुके हैं तो यहाँ पर डिरकली मैं आपको लेकर रहा हूँ जहां से मैं वाले हैं तो आपको वीडियो पर चले जाना है देन आपको दिखें यहां पर जो ऑप्शन मिलेंगे इनको ध्यां से समझीए फर्स्ट वीडियो व्यूज मतलब कि इसमें इंप्रेशन पर थाउजन इंप्रेशन के आप से पैसे चार्ज किया जाएंगे कोई आपके उस पर क्लिक करें या ना करें वो मेंटर नहीं करता है कि अगर कोई व्यू आएगा तब यहां पैसा देना है ठीक है क्लिया सो देन आपको कर देना है कॉंटिन्यू पर क्लिक ओके तो देखिए यहां पर उसके बाइद थोड़ी सी लोडिंग ले सकता है कि हम किसी रैंडम strainल ली वीडियो को उठा लेते हैं तो जैसे यहां पर गया और मैं चैनल को टाइप किया प्रो क्रियेटर के तो मुझे मुझे याद रहे कि मेरी केंपेंच का और मिरे याद रखने के लिए है ठीक्ए उसके बाद kit कि first is, यहाँ पर है budget and dates, यहाँ पर आपको दो तरीके से दिखाई देगा, campaign, total and daily, तो मैं आपको recommend करता हूँ, यहाँ पर daily पर रखो, अगर आपको अच्छा खासा यहाँ पर result चाहिए, तो ठीक है, नेटवर्क्स को कुछ नहीं करना है, location आपकी इंडिया रखनी है, अगर आप इंडिया में दिखाना जाते हो, all country या किसी और country में दिखाना जाते हो, वो आपका यहाँ पर इच्छा है, ठीक है, लेकिन मैं आपर इंडिया पर रखकर आपको दिखा रहा हूँ, और यहाँ पर मैंने इसका लिंक डाल दिया, ठीक है, तो यहाँ पर दिखे, आपकी एक तो जो प्रॉपर हम जिस वीडियो की एड लगा रहे हैं, वो तो दिखाई देगी ही देगी, और आपकी दिखे, दो जो और वीडियो की लिंक डालेंगे, उसको भी प्रमोट कर अब आपकी इंप्रेशन जितने आते हैं, उतने जदा वीडियो नहीं आपाते हैं, उसकी वज़ा से आपका क्या होता है, अगर आप इसे डेली बेसी पर लगाना शुरू करते होगे, तो आपके यहाँ पर चैनल डाउन होने लेकिन यहाँ पर आपकी इंप्रेशन जितने अब आप करेंगे कि सर्फ गूगल ने अबडेट की ही क्यों है, अगर आप सही तरीके से सब कुछ टार्गेट कर रहे हो, लेकिन इसको ज्यादा यूज मत करना, मैंने यूज करके देखा है, और मेरे भी चैनल था, उसके इंप्रेशन है, सब कुछ डाउन जाने लग गया कि मैं इसके बारे में, responsive ads के बारे में और detail में बताऊं, तो आप comment कर देना, मैं आपको next video फिर इस पर ही लाकर देजूँगा, अभी के लिए आपको इसे अंटिक करना है, ठीक है, no doubt जो आपकी अब add चलेगी, वो आपको इससे थोड़ी सी ज़्यादा cost ली होगी, मतलब कि आपका channel भी down जा रहा है, ads लगाने की वज़े से, ठीक है, then additional settings पर जाओ, devices पर जाकर, यहाँ पर set specific करके, tv and tablet को यहाँ पर untick कर लो, ठीक है, clear हो गया यहाँ तक, then हम इसको बंद कर देते हैं, फिर add group name, यह भी सिर्फ मेरे याज रखने के लिए है, G1 मैंने इसको डाल दिय अब दिखे, यहाँ पर जो audience का option है, यहाँ पर दिखे, कई creators इसका use नहीं करें, लेकिन मैं आपको बता दूँ, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, दिखे, add saved audience पर जैसे click करता हूँ, so दिखे, मैंने यहाँ पर जो ads में चलाता हूँ, मैंने उसका proper audience बना कर रखी जैसे कि आपकी गूगल ads के वीडियो है, मैंने गूगल लिख दिया, इसके बाद दिखे, आपके यहाँ पर interest base पर चलिए नहीं, यहाँ पर जाकर आपको सर्च करना है, जैसे अगर आप अप जाते है, digital marketing, ठीक है, तो मैं यहाँ आप लिखता हूँ, digital market, यहाँ पर दिखे अपनी यह audience बना लेंगे, तो उसको आपको select कर लेना है, ठीक है, सिर्फ वही audience को फिर आपकी वीडियो की ad दिखाई देगी, ठीक है, एक तो यह चीज़ आपको miss नहीं करनी है, ठीक है, और यहाँ पर एक चीज़ और है, अपने चैनल को अपने Google Ads account के साथ लिंक जरूर कर आपको link करने का, गूगल एक लिंक करने का, यहाँ पर option आपको दिखाई देता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर आपकी email पर approval आएगी, उसको done कर देना, फिर आपका जो channel है, वो link हो जाता है, आपकी Google Ads के साह, जिससे कि आपकी वो same audience को target करना, start कर देता है, गूगल अगर आप अपने channel के लिए, फिर बार बर ads लगा रहे हैं, तो ठीक है, यहाँ तक हमने देखिए, दो तीन चीज़ें सीखी है, budget के बारे में सीखा है, और जो और मैं आपको समझाने चाता था, एक responsive वहाँ पर उसको un-tick करने के बारे में, उ इसको हमें अभी कुछ नहीं करना है, audience को हमने बंद कर देना, जैसे अपने select कर लिया, यहाँ पर audience expansion आएगा, इसको on जुरू कर ले ना, जैसे आप audience select करेंगे, फिर आपके सामने option आएगा, इसको on कर देना, जीकर टिक कर देना audience expansion को, then देखिए, अब यहाँ पर keywords की बात क इसकी जबर requirement भी नहीं है, so यहाँ पर आप एक चीज़ चूज कर सकते हैं, जो आपको अच्छा result ला कर देगी, वो है यहाँ पर YouTube channels की placement, ठीक है, so basically यहाँ पर आपको क्या करना है, मलगी आपकी category कि अब आपको बताओगा कि कौन से channels है, ठीक है, so जैसे हम दिखिए, यह website learners channel है, इसको मैंने क्या क्या, इसके link को copy कर लिया, उसके बाद यहाँ पर गया, और Google Ads पर चले गया, then मैंने यहाँ पर जाकर इसके link को paste कर देना है, so दिखिए, जैसे मैं इसको paste करूँगा, channel दिखाई देगा, मैंने इसको tick कर दिया, अब इसका मतलब क्या है, कि मैं जो यह ad लगा रहा हूँ, वो जो channels मैं यहाँ पर place कर दूँगा, इनी channels पर जाकर मेरी यह वाली ad दिखाई देगी, मेरी यह video की ad दिखाई देगी, सब देखिए, मेरी video भी Google Ads पर है, और अगर मैंने इनके channel के साथ अपनी video को चिपका दिया, तो इनकी audience मैं transfer करके ले ही क्योंकि हर कोई दिखिए, अगर कोई नया आता है, चीज समझाने लगता है, अगर आपका तरीका अच्छा है, thumbnail अच्छा है, आपको automatically यहां से अच्छा response आ जाएगा, आपकी add आपको अच्छा result लाकर देगी, ठीक है, इनको बिलकुल भी आपको miss नहीं करना है, अगर यहां से open करता हूँ, pro creators हमारा यह channel था ठीक है, अब हम विलकुल last part पर हैं, तो वीडियो के साथ बने रही है, बस ending हम यह आपर करने वाल है, ठीक है, तो then share and copy and उसके बाद यहां पर जाकर हमने इसको paste कर दिया, ठीक है, यह विलकुल final process है, then हम यहां पर in feed video add हम लगा रहे ह अब headline में दिखिया, अगर मैं directly दिख दूँआ, Google ads and tutorial ठीक है, यह लिख दिया, 2024, तो अब यहां पर इसमें एक mistake है, तो अगर आप पहले से ads लगा रहे हैं, आपको पता होगा, लेकिन यहां पर trademark error आ जाएगा, वो क्यों, क्योंकि Google word जो है, वो किसी ने trademark किया हुआ है, इस जी ओ, उसके बाद आपने जी डाल दिया, आपको सीधा पूरा Google नहीं लिखना है, आपको उसके name में, spelling में थोड़ी से changes कर देने, जिससे कि आपको trademark का error ना आए, ठीक है, दा नीचे decision डाल दो, जैसे कि मैं यहापर simply डालता हूँ, watch, no, ठीक है, ऐसे डाल दिया, तो इस त अपने competitors channel देखो, चैनल पर अपनी ad को paste कर दो, ठीक है, audience अगर आप छोड़ना भी चाते हो, छोड़ सकते है, लेकिन मैं तरो कमेंट करता हूँ, जरूर लगा हो, लेकिन अगर आपको समझ नहीं आ रहा है, आपकी कोई ऐसी वीडियो है कि वहाँ पर उसकी audience कौन सी होगी, तो आप फिर यहाँ पर directly channel को place कर दो, जो आपको लगता है कि आपके competitor channel है, जिन channel पर वहाँ पर वह वाली videos पहले से पड़ी होई है, ठीक है, तो इस तरीके से आपको देखे पूरी campaign बनाना है, तो end में आपको बस अपनी bid देनी है, यहाँ पर ठीक है, जैसे आप देते हैं आने differently videos पहले बना कर upload की हुई है, उसके बारे मैं अभी नहीं बताऊंगा, क्योंकि वीडियो और lengthy चली जाएगी, उसका अलिए डिरेक्टली नीचे description में है, ठीक है, उसको जरूर वाच कर लेना, वहाँ पर मैंने विडियो की strategy बताई हुई है, कि कैसे अगर आपके views ज्य पर ला सकता है, ठीक है, बीच-बीच में उसका लो, कोई issue नहीं है, बाकी आपको कोई चीज नहीं समझाई है, कुछ query है, किसी बीचीज को लेकर comment कर दो, मैं पूरी कोशी करूँगा, कि आपके comment का answer दे सकूँ, आपकी query को solve कर सकूँ, और bid strategy की video को नीचे से watch जरूर कर ले और आपका channel किस category का है, वो भी आप नीचे comment कर देना है, ताकि हम उस category के लिए, फिर dedicated एक video लाएं, कि उसकी add कर से लगानी है, ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि किसके majority comments आते हैं, तो चलिए दलते मिलते हैं, ऐसी और भी next valuable videos के साथ, अब तक लिए आप सभी को goodbye झाल